ओके, दोस्तों, जैसे कि आपको पता है फेस्टिवल सीजन चल रहा है, काफ़ी सारे स्मार्टफोन पे अच्छे अच्छे डिस्काउंट चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में जो डिस्काउंट मैं आपको बताने वाला हूं वो है दोस्तों Redmi के Note 13 Pro के ऊपर। ये फ़ोन दोस्तों one of the best choice है जिस रेंज में आज हम बात कर रहे हैं कैमरे में और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में। सबसे पहले दोस्तों इसके इस फीचर्स की बात करेंगे कुछ, जिससे आपको ये समझ में आएगा कितना तगड़ा फ़ोन है इस रेंज के अंदर। उसके बाद इसके डिस्काउंट की बात करेंगे। डिस्काउंट अभी तक का सबसे बड़ा डिस्काउंट है और अगर आप इसको सुनेंगे नहीं तो मेरे हिसाब से आप इसको महंगे में परचेस कर सकते हैं। तो इसलिए एक बार सुन के जरूर जाइएगा अगर आप इस रेंज में यानी कि 15 से 20 हज़ार तक की रेंज में कोई बेस्ट फ़ोन लेने की प्लानिंग कर रहे हैं या फिर इस दिवाली के टाइम पे लेना चाह रहे हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सो, सबसे पहले दोस्तों इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें मिलता है क्वालकॉम का Snapdragon 7s Gen 2 chipset. अब जैसे कि मैंने कहा था ये गेमिंग फ़ोन है तो ऑफकोर्स इतना कमाल का प्रोसेसर दे रहा है तो गेमिंग तो इसकी परफॉर्मेंस अच्छी मिलनी है। उसी के साथ ही एक Camera Phone भी है जो कि एक तगड़ी परफॉर्मेंस देता है कैमरे के मामले में, जिसमें मेन सेंसर है 200 मेगापिक्सल का, 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस मिलता है और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का पंच होल डिजाइन वाला सेल्फी कैमरा। साथ ही साथ 6.67 इंच का एक एमोलेड पैनल है जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन के साथ आता है। बेजल लेस डिस्प्ले मिलती है जो यानी कि परफॉर्मेंस जबरदस्त और क्वालिटी जो मिलती है वो काफ़ी कमाल की। साथ ही एक इक्यावन सौ एम एच की बैटरी है जो कि 67 वोल्ट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आती है। इसके फीचर्स तो ऑफकोर्स हैं ही, इसके कैमरा भी काफ़ी कमाल का है, इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है, लेकिन इसका जो डिज़ाइन है वो भी दोस्तों किसी मामले में कम नहीं है, काफ़ी ज़बरदस्त डिज़ाइन देता है और बेजल लेस डिस्प्ले जो है वो दोस्तों ज़बरदस्त आपको मिलती ही है। सो ये दोस्तों इसके स्पेसिफिकेशन है। अब इससे जज करिएगा कि इसके जब डिस्काउंट की जो कीमत हो गई है वो कितनी कमाल की हो गई है। चलिए डिस्काउंट की तरफ आते हैं। सो डिस्काउंट में दोस्तों मैं पहले बात करूँ इसकी प्राइस की। आप प्राइस दोस्तों ऑफकोर्स डिस्काउंट की बात हो रही तो प्राइस की, लेकिन मैं पहले वाली पहले एक बार आपको बता दूँ, इस डिस्काउंट से पहले आपको इसकी प्राइस मिल रही थी बेस वेरिएंट यानी कि आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज की, वो थी दोस्तों लगभग लगभग बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से पहले चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का भी मिला था, लेकिन डिस्काउंट से पहले बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का था। और अगर आज इस स्मार्टफोन को आप फ्लिपकार्ट से लेते हैं तो अभी भी ये बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का ही आपको मिलने वाला है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, ये फ़ोन आपको लेना है अमेज़न के ऊपर से। अमेज़न से वहाँ पर लेंगे तो इसकी प्राइस जो बेस वेरिएंट की हो चुकी है वो है अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि दोस्तों बीस हज़ार से काफ़ी कम इसकी प्राइस हो चुकी है। और Note 13 Pro एक काफ़ी कमाल फ़ोन है। याद रहे Note 13 जो फ़ोन है वो फ्लिपकार्ट के ऊपर इस प्राइस में भी नहीं मिल रहा जो आपको इस टाइम Note 13 Pro मिल रहा है अमेज़न के ऊपर। साथ ही मैंने कहा था जैसे कि एक्स्ट्रा और डिस्काउंट भी मिल रहा है तो वो दोस्तों आप बैंक ऑफर यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा और साथ ही एच डी एफ सी के कार्ड के ले सकते हैं। लेना चाहिए आपको क्रेडिट कार्ड, तभी आपको ये डिस्काउंट मिलेगा। डिस्काउंट होगा बारह सौ पचास रुपये का, जिसके बाद कीमत सत्रह हज़ार सात सौ उनचास रुपये आपको इसकी मिलेगी।
और साथ ही अगर आप एक्सचेंज करके इसकी तरफ जाना चाहते हैं, सब कुछ बता रहा हूँ इसलिए आप इसको ऐड कर लीजिएगा। एक्सचेंज करके जाना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छी एक्सचेंज वैल्यू चल रही है, जो कि लगभग पंद्रह हज़ार सात आठ सौ रुपये की है शायद, हाँ। लेकिन मैक्सिमम एक्सचेंज वैल्यू होती है वो पूरी किसी को नहीं मिलती। कम से कम अगर आप पुराना फ़ोन देना चाहते हैं तो तीन चार हज़ार रुपये एक्सचेंज वैल्यू आराम से मिल जाएगी, उससे ज़्यादा मिलेगी। मैं एक मिनिमम अमाउंट बात कर रहा हूँ कि इतनी तो मिल ही जाती है। मान लीजिए तीन हज़ार भी मिलती है तो चौदह हज़ार सात सौ निन्यानवे तक की इसकी कीमत आराम से चली जाएगी, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये तक में आप स्मार्टफोन को ले सकते हैं। लेकिन अगर आप एक्सचेंज नहीं करना चाहते तो भी आप इसको सत्रह हज़ार सात सौ उनचास रुपये में तो आराम से ले सकते हैं। जो फ़ोन पहले बाईस हज़ार या चौबीस हज़ार का मिल रहा था वो आपको अमेज़न के ऊपर इस टाइम आपको कुल ऑफिशियल प्राइस में अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, बैंक ऑफर के साथ सत्रह हज़ार सात सौ उनचास रुपये और एक्सचेंज वैल्यू अगर ऐड कर देते हैं तो लगभग आपको चौदह हज़ार सात सौ उनचास रुपये में भी ये मिल जाएगा। याद रहिएगा अमेज़न से लेना है आपको ये स्मार्टफोन रेडमी का Note 13 Pro, ना कि फ्लिपकार्ट के ऊपर से। वहाँ पर आपको ये महंगा मिल रहा है और काफ़ी महंगा मिल रहा है, ना कि 150 का फ़र्क होता तो कोई वैसे बात नहीं है, लेकिन काफ़ी महंगा मिल रहा है ये फ्लिपकार्ट के ऊपर। ध्यान दिएगा इस बात का, क्योंकि हाँ दोस्तों अगर आप ऐसी वीडियो इस चैनल पे देखते रहेंगे तो आपको पता रहेगा डिस्काउंट ऑफिशियली और अच्छा कहाँ पे मिल रहा है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, क्रोमा या फिर कोई अदर, और बेस्ट डिस्काउंट क्या चल रहा है इस टाइम उसके बारे में भी इन्हीं आम वीडियो में बात करते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी इस बारे में कमेंट करिएगा जरूर, अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को दोस्तों करें सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरा जोर से दबाएं। मिलेंगे एक और नई कमाल की वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।